मैं आपका स्वागत करता हूं मैं आज दिखाऊंगा मौसमी की बागवनी जो हमारी जैपुर में लगी है तीन साल के पठ्थे हो गए हमारे आप देख सके देखिएगा कैसा फल है कितने साइज का फल है कितना फल है यह आंधी तूफान अभी आया था उसमें जड़बी गया तब भी कम से कम साट परसंट 50 परसंट लटका हुआ है वह मापको दिखाएंगा मौसमी की बागवानी वह भी लाइब जिया दोस्तों भाईयो आप देख सकते हैं फल लगा हुआ है मौसमी का बगीचा है आप देख सकते हैं आपको पस नोटिक से करना फल की नोटिस करना और पौधे को पौधा को डैमेज तो नहीं को दिकत तो नहीं देख लीजे फल की साइज 200-300 ग्राम तक बन चुकी है इसमें बता दूं आपको यह जब करोंदे के साइज में बतिया थी तो इसमें आधी तूफान ज्यादा आया था तो जड़ गया थमाल तो आधा 50 कर लिजे तीन साल का पौधा हो गया है कि देखे फल भी काफी मात्रम लगा हुआ है और नीचे सब्जी भी करते हैं तो आप किसान भायों मैं बता दूं आपको अगर आप मौसमी की बागवानी करते हैं तो एक से दो साल फल नहीं ले पाएंगे उससे अच्छा नीचे दस बाई दस पे लगा हुआ है और डेढ़ हिकर में साड़े साथ सो पौधा लगा हुआ है और यह मनोहरपुरा हाइबे पर है आंधित हुलाई से पांच किलोमेटर आगे मेन हाइबे बगीचा लगा हुआ जैपूर में जिया किसान भाईयों देख सकते हैं यह देखे जो और गेनिक प्लान्टेशन अनुज मिस्त्रा की तरफ से लगाया हुआ है तीन साल हो गए इसमें अच्छा फल लग रहा है यह पेड़ मरा मरा सा लग रहा है एक पेड़ इन्होंने बीच में किन्नू का लगाया है यह किन्नू भी इसमें खूब आ रहे हैं यह देखो किन्नू खूब आ रहे हैं फिर यह मौसमी आ गई यह देखो यह मौसमी आ रही है इसमें यह देखो कि यह अनुद मिस्रा की तरफ से लगाए वे पेड हैं जैपूर लखनों किसान और अब गिनिक प्लांटेशन की तरफ से लगाए में तन्यवाद भाई मिस्रा जी आपको यह अपने देखा न यही अपना काम है आपने देखा फल भी देखा पौधा भी देखा तीन साल का प्लांट है और एवर्ण कॉलिटी प्लांट आप फ़ल भी देख रहे हैं साइस कंसे कम 300 कराम ढ़न गया है अब हली चूटती हमारे में को पकाने का कोई इससु नहीं है कि ज इसमें सड़ने में सड़ने की दिक्कत नहीं आगी जो माल सड़ने लगता है और हाथों हाथ बिख जाएगा कच्छी टूटेगी जो लेगा वह भी 15 दिन लोग सकता है यहां किसान भाईयो मैं मिस्रा जैपुल लखनों किसान नरसरी में आपका फिर सवाकत करूंगा एक नई दारेक्ट बाहर से मगाते हैं उनको खुद पता नहीं होता क्या चीज मंगा रहे हैं और हम लोग खुत तयार करते हैं हुआरे खुद के मदर्टें दिया किसां भाईयो नमस्कार राम राम जैहिन